राज्य का एक खास जिला है। ये जिला Bihar के सैंतीस जिलों में से एक है। muzaffarpur उत्तरी Bihar राज्य का तिरहुत डिवीजन का हेडक्वार्टर है। muzaffarpur जिला Bihar के बड़े जिला में से एक है। इस जिले के उत्तर में पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी, दक्षिण में वैशाली और सारण, पूर्व में समस्तीपुर और दरभंगा तथा पश्चिम में गोपालगंज से घिरा है। muzaffarpur को एक गौरवशाली का अतीत भी मिला है और मौजूदा इतिहास समान रूप से प्यारा और बहुत ही दिलचस्प रहा है। muzaffarpur शहर की स्थापना 18वीं शताब्दी में एक मुजफ्फर खान चक्रलानाई के किसान द्वारा की गई थी। अपने सूती कपड़ों के व्यापार के लिए, लोहे की चूड़ियों के लिए, शहद तथा आम और लीची जैसे फलों के बढ़िया पैदावार के लिए यह जिला भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में जाना जाता है। खासकर यहाँ की शाही लीची का पूरे दुनिया में कोई जोड़ नहीं है। यहाँ का शाही लीची भारत के कोने-कोने तक जाता है और विदेश में भी खूब डिमांड रहता है। यहाँ तक कि भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी यहाँ से ही लीची भेजा जाता है। अपने उपजाऊ खेती के लिए और स्वादिष्ट फलों के स्वाद के लिए muzaffarpur देश विदेश में स्वीट सिटी के नाम से जाना जाता है। 2017 में muzaffarpur शहर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा स्मार्ट सिटी के लिए भी चुना गया है। muzaffarpur जिला में तीन हजार एक सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। बात करें muzaffarpur जिला की आबादी की तो 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ की कुल आबादी अड़तालीस लाख दस हजार है, जिसमें कि पुरुष की आबादी पच्चीस लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ है और महिला की कुल आबादी बाईस लाख तिहत्तर हजार पाँच सौ है, जिसमें कि हिंदू धर्म की कुल आबादी चालीस लाख बत्तीस हजार, इसमें हिंदू पुरुष की आबादी इक्कीस लाख अट्ठाईस हजार और हिंदू महिला की आबादी उन्नीस लाख इकतालीस हजार है। बात करें मुस्लिम धर्म आबादी की तो मुस्लिम धर्म की कुल आबादी सात लाख छियालीस हजार है। इसमें मुस्लिम पुरुष की आबादी तीन लाख सतासी हजार पाँच सौ है और मुस्लिम महिला की आबादी तीन लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ है। muzaffarpur जिला में रहने वाले परिवारों की कुल संख्या नौ लाख पैंतालीस हजार सात सौ है। muzaffarpur जिला में दो अनुमंडल है, जिसका नाम है पूर्वी अनुमंडल और पश्चिमी अनुमंडल, और यहाँ पर 16 प्रखंड हैं। इन 16 प्रखंड के नाम है औराई, बोचहां, गायघाट, कटरा, मीनापुर, मुरौल, मुसहरी, सकरा, कांटी, कुडनी, मोतीपुर, पारू, साहिबगंज, सरैया, बंदरा, मरवा। बात करें muzaffarpur जिला के पंचायत की और गांव की तो यहाँ पर पंचायत तीन सौ सत्तासी हैं और गांव एक हजार आठ सौ ग्यारह हैं। बात करें muzaffarpur नदी की तो यहाँ पर गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती और लखनदेई नदी बहती है। muzaffarpur में बहुत सारे मशहूर जगह देखने को मिल जाएंगे, जैसे बसोकुंड, जुबा साहनी पार्क, बाबा गरीबनाथ मंदिर, देवी मंदिर, कोठिया मजार शरीफ, मजार हजरत कमल शाह, मजार हजरत दाता मुजफ्फर शाह। इन्हीं के नाम से muzaffarpur जिला का नाम पड़ा है।
बात करें यहाँ के स्कूल और कॉलेज की तो कुछ महत्वपूर्ण कॉलेजों के नाम इस प्रकार है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर Bihar विश्वविद्यालय, रामेश्वर सिंह महाविद्यालय, Muzaffarpur institute of technology, MDDM college, Ramdayalu Mahavidyalaya, Sadhu Sharan Singh institute of health education, Shri Krishna medical and hospital. Muzaffarpur के कुछ महत्वपूर्ण प्राइवेट स्कूल के नाम इस प्रकार है। Prabhat Tara school, Saint Xavier senior school, DAV public school, GD Mother international school, Sunshine school, Doon senior secondary school, Rotary public school. बात करें muzaffarpur रेलवे स्टेशन की तो ये रेलवे स्टेशन भारतीय रेलवे के ईस्ट सेंट्रल रेलवे क्षेत्र के सोनपुर डिवीज़न के अंतर्गत आता है। इस स्टेशन पर टोटल सात प्लेटफॉर्म और पंद्रह ट्रैक है। इस स्टेशन से रोज़ाना इक्कीस हज़ार से ज़्यादा यात्री सफ़र करते हैं। muzaffarpur जंक्शन Bihar का चौथा सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन में से एक है। बात करें सड़क रास्ते की तो muzaffarpur Bihar के अलग अलग शहरों से सड़क के माध्यम से जुड़ा हुआ है। हाजीपुर से शुरू होकर सोनबरसा जाने वाली नेशनल हाईवे सतहत्तर muzaffarpur होकर जाती है। लखनऊ से बरौनी को जोड़ने वाली नेशनल हाईवे 28 muzaffarpur से गुजरती है। इसके अलावा नेशनल हाईवे सत्तावन तथा 102 एवं नेशनल हाईवे 46 तथा 48 भी यहाँ से गुजरती है। राजधानी पटना से muzaffarpur महज 78 किलोमीटर की दूरी पर है। दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।